हेलो दोस्तों, I am Aishwarya and welcome to my channel EduAsh. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जब भी हम किसी earthen dam को डिज़ाइन करते हैं तो उसमें क्या-क्या चैलेंजेस हमारे सामने आते हैं, क्या-क्या चीज़ों को हमको कंट्रोल कर, करना पड़ता है। मेनली हम यहाँ पे seepage का जो प्रॉब्लम होता है उसके बारे में देखेंगे एंड seepage को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इस वीडियो में हम इस चीज़ को कवर करेंगे। ठीक है, तो क्या-क्या यूज़ होता है seepage को कंट्रोल करने के लिए, ये देख लीजिए। इस वीडियो का कंटेंट क्या होने वाला है पहले मैं ये आपको शो कर देती हूँ, फिर वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखेंगे कि earthen dam क्या होता है और जो हमारा dam होता है वो कितने टाइप के होते हैं, जिसमें कि earthen dam एक टाइप होता है। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि earthen dam में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि उसमें जो मेन प्रॉब्लम आता है seepage का आता है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम रॉक टो का यूज़ करते हैं और रॉक टो क्या होता है ये हम देखने वाले हैं। हॉरिजॉन्टल फिल्टर देखने वाले हैं हम, chimney drain के बारे में देखेंगे, इम्परवियस कट ऑफ के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे एंड एट the last हम relief वेल्स के बारे में यहाँ पे देखने वाले हैं। तो ये इस वीडियो का कंटेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे समझेंगे यहाँ पे कि earthen dam क्या होता है। अगर आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप Telegram Group Join कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इसको प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए कि earthen dam क्या होता है, dam क्या होता है। dam दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा ग्रेविटी dam एंड दूसरा होता है यहाँ पे हमारा earthen dam. ग्रेविटी dam में हमारा क्या होता है कि ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो dam होता है ये एम्बैंकमेंट है dam का, ये क्या से बना होता है, कंक्रीट का बना होता है अगर हमारा ग्रेविटी dam है तब। तो जब हमारा dam कंक्रीट का रहता है तो ये जो भी इस पे फोर्सेस आने वाले हैं, जो भी मूवमेंट आने वाले हैं, ये इसको कैसे रजिस्ट करता है, अपने वेट से ही रजिस्ट कर लेता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम ग्रेविटी dam के बारे में नहीं पढ़ेंगे, हम यहाँ पे earthen dam के बारे में पढ़ेंगे। earthen dam में क्या होता है कि ये जो एम्बैंकमेंट है जो आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये जो एम्बैंकमेंट आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये किसका बना हुआ है आप देख सकते हैं, ये अर्थ मटेरियल का बना हुआ है या फिर सॉइल से ये मिलके बना हुआ है। ठीक है, तो इसीलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, earthen dam बोल रहे हैं। तो देखिए कि क्या क्या दिक्कतें आएंगी, यहाँ पे भी शो हो रहा है, ये जो है earthen dam बना हुआ है, यहाँ पे हमने क्या ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी एक छोटा सा रोड यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर दिया है और ये भी हमारा क्या का बना हुआ है, अर्थ सॉइल से बना हुआ है। ठीक है, सॉइल में हमारे क्या आते हैं, ये ग्रेवल से भी हो सकता है, सैंड से भी हो सकता है, ये इन सबसे मिल के भी हो सकता है। आगे प्रोफाइल में आपको समझ में आ जाएगा। अब हम देखते हैं कि earthen dam तो हमने हमको पता चल गया कि ये सॉइल से मिल के बना हुआ है। अब अब यहाँ पे मैंने सॉइल तो बोल दिया, अब क्या है कि सॉइल को भी साइज़ के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट नेम दिया हुआ है। जैसे सबसे छोटा साइज़, ठीक है, लेस देन टू माइक्रॉन का रहेगा हमारा साइज़ तो क्ले हो जाएगा। ठीक है, टू माइक्रॉन से ज़्यादा कराता है तो हमारा क्या कहलाता है, वो सिल्ट कहलाता है। सिल्ट के बाद सैंड आ जाता है, सैंड के बाद हमारा क्या आता है, ग्रेवल आता है, ग्रेवल के बाद यहाँ पे बोल्डर और फिर बाकी आते हैं। ठीक है, साइजेस। तो देखिए कि यहाँ पे जो हमारा earthen dam का ये जो एम्बैंकमेंट आपको शो हो रहा है, इसका क्रॉस सेक्शन यहाँ पे देखिए कि सबसे बीच में ये जो आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये ये हमारा क्या है, कोर है, ठीक है। ये जो होता है हमारे dam का, earthen dam का कोर होता है, ठीक है। और ये जो रहता है इसके बाहर का जो रीजन होता है इसको हम ट्रांजिशन जोन बोलते हैं। ये जो आपको ये जो आपको रेड कलर से शो हो रहा है ये ट्रांजिशन जोन होता है। एंड इससे जो बाहर का रीजन होता है ये जो होता है हमारा क्या होता है, आउटर जोन होता है, ठीक है। ये जो बाहर का जोन होता है, तो ये तीन जोन में यहाँ पे डिवाइडेड होता है, कोर, ट्रांजिशन एंड आउटर। अब देखिए कि जो हमारा कोर रहता है, कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ दिया जाता है, आप गुप्ता एंड गुप्ता में भी क्वेश्चन देखे होंगे कि हमारा क्या होता है कि जो कोर ऑफ dam होता है वो क्या चीज़ से बना होता है, इसमें क्ले लिखा है, ठीक है। लेकिन आपको कई बार क्ले नहीं देता है, क्ले के साथ कुछ और भी वहाँ पे लिखा रहता है क्वेश्चन में। क्या लिखा रहता है, क्ले प्लस फाइन सैंड या फिर फाइन ग्रेवल, ठीक है। तो अगर आपको पूछता है कि हमारा जो कोर ऑफ earthen dam रहता है वो क्या से बना रहता है, तो अगर वहाँ पे क्या है फाइन सैंड या फिर फाइन ग्रेवल दिया हुआ है क्ले के साथ, तो आप उसके साथ जाइए, क्योंकि ये ज़्यादा एक्यूरेट आंसर है। क्यों? क्योंकि हम जनरली जो कोर ऑफ dam रहता है उसमें सिर्फ और सिर्फ क्ले नहीं प्रोवाइड करते हैं, हम उसके साथ fine grain and fine sand या फिर फाइन ग्रेवल को भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि अगर हम सिर्फ और सिर्फ क्ले को यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे तो यहाँ पे चांसेस रहेंगे श्रिंकेज एंड क्रैकिंग का, तो इसीलिए श्रिंकेज एंड स्वेलिंग का, सॉरी, इसीलिए हम क्या करते हैं सिर्फ और सिर्फ क्ले नहीं प्रोवाइड करते हैं, उसके साथ हम फाइन सैंड या फिर फाइन ग्रेवल को मिक्स कर देते हैं। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप क्या करिएगा कि आ, सिल्टी क्ले भी आप कर सकते हैं, ठीक है। सिल्ट मिला हुआ है हमारे क्ले के साथ तो हम ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है हमारा कोर ऑफ dam इससे बना होता है, और इससे बाहर का जो जोन होता है ट्रांजिशन जोन, वो क्या से होता है, एक लेयर जो होता है यहाँ पे सैंड का होता है और दूसरा लेयर जो होता है यहाँ पे ग्रेवल का होता है। और यहाँ पे आउटर जोन जो होता है यहाँ पे देखिए क्या होता है, इसमें स्टोन और ब्लॉक्स यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं। तो इस तरह से ये हमारा क्या रहता है, dam का प्रोफाइल रहता है। और ये जो होता है हमारा, ये जो होता है अपस्ट्रीम होता है जिसमें कि हमारा रिजर्वायर रहता है जो कि हमारा वाटर से फिलअप रहता है, और ये जो होता है यहाँ पे डाउन स्ट्रीम हमारा होता है, ठीक है। तो ये जो होता है हमारा dam रहता है इस तरह से dam की प्रोफाइल, और इसमें इस तरह से सॉइल के डिफरेंट डिफरेंट साइज के पार्टिकल प्रेजेंट हैं। अब देखिए कि ये जो dam है, जब हम dam को डिज़ाइन करेंगे तो इसमें क्या-क्या फेलियर होने के चांसेस है, किस किस चीज़ों के कारण। मेनली यहाँ मेनली यहाँ पे हमको किसके कारण देखना पड़ता है, seepage. Seepage प्रॉब्लम क्या होता है यहाँ पे कि seepage के कारण, seepage कहाँ से हो सकता है, ठीक है। seepage जो होता है यहाँ पे क्या है, रिजर्वायर हमारा वाटर से फुलअप है, ठीक है। तो seepage हमारा कहाँ से हो सकता है, ये जैसे कि अर्थन है तो ये अपने अंदर से भी वाटर को अलाउ कर सकता है पास होने के लिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है हमारे क्या है, ये कि ये जो है वाटर फ्लो हो रहा है, ठीक है। यहाँ से रिजर्वायर है, वाटर फिलअप है, तो ये ऐसा वाटर फ्लो हो रहा है जिसको हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे seepage नाम दे दिए हैं। तो ये हमारा क्या हो रहा है कि through through the embankment of the dam हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे seepage हो रहा है। ये फर्स्ट कंडीशन है। एंड दूसरा हमारा क्या हो सकता है कि बीनीथ या फिर फाउंडेशन, ये जो हमारा नीचे में क्या प्रेजेंट है यहाँ पे, ये जो है हमारा फाउंडेशन ऑफ the dam है, ये जो है सॉइल है, ठीक है, ये हमारा फाउंडेशन ऑफ the dam है। तो जैसे कि ये क्या है, सॉइल है, तो फिर क्या है, ये भी परमिएबल है, तो यहाँ से भी seepage हो सकता है, ठीक है, तो यहाँ से भी हमारा seepage हो सकता है। तो हमको दो जगह से यहाँ पर पता चला हमारा seepage हो सकता है। पहला कहाँ से, through the embankment of the dam, and दूसरा कहाँ से कि बीनीथ the dam या फिर फाउंडेशन ऑफ the dam हम बोल सकते हैं। ये दो जगह है जहाँ से यहाँ पे seepage हो सकता है, ये पहला एंड ये दूसरा, ठीक है, क्योंकि यहाँ भी सॉइल प्रेजेंट है, यहाँ भी सॉइल प्रेजेंट है, तो ऑब्वियसली ये अपने आप से अलाउ करेगा वाटर को पास करने के लिए। वाटर क्यों पास हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, रिजर्वायर है, इसका लेवल क्या है, हाई है, यहाँ पे कोई वाटर नहीं है, तो वाटर हमेशा कहाँ से फ्लो होता है, high level to low level जाने का इसका टेंडेंसी होता है, तो ये क्या करेगा, फ्लो करेगा हाई टू लो। तो देखिए यहाँ पे जो seepage का जो क्राइटेरिया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है जब हम earthen dam को डिज़ाइन करते हैं तो, और इसके लिए हमको इसको कंट्रोल करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। इसको कैसे प्रिवेंट करना है इसके लिए हम डिफरेंट डिफरेंट तरीका यूज़ करते हैं। यहाँ पे कोई भी ड्रेन्स वगैरह नहीं प्रोवाइड किया गया है इस seepage के लिए, इसीलिए यहाँ पे नो ड्रेन का केस यहाँ पे शो किया गया है। अब देखिए कि आगे हम देखेंगे कि इसको कैसे प्रिवेंट करना है, जो कि मैं आगे आपको बता चुकी हूँ हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए कि ये क्या है, हमारा seepage लाइंस है, ठीक है। ये हमारे क्या थे, seepage लाइंस थे। तो जो हमारा टॉप seepage लाइन होता है इसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे phreatic line बोलते हैं। जो हमारा टॉप seepage लाइन होता है इसको हम phreatic लाइन बोलेंगे। और जो हमारा टॉप seepage लाइन से जो ऊपर का जो पोर्शन रहता है, ये क्या, इसमें जो प्रेशर होता है वो कैसा रहता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है। और ये टॉप phreatic लाइन से नीचे का जो पोर्शन है इसमें कैसा प्रेशर है, यहाँ पे हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है, ठीक है। हाइड्रोस्टैटिक यहाँ पे प्रेशर होता है। कैसे हाइड्रोस्टैटिक हो रहा है, जैसे कि वाटर यहाँ से फ्लो हो रहा है तो नीचे में क्या है, वाटर तो प्रेजेंट है, तो इसीलिए यहाँ पे कैसा प्रेशर रहेगा, हाइड्रोस्टैटिक। हाइड्रो मतलब वाटर, तो वाटर के कारण जो प्रेशर है वो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। एंड ऊपर में हमारा क्या है कि वाटर प्रेजेंट नहीं है, हो सकता है कैपिलरी एक्शन से थोड़ा मोड़ा वाटर प्रेजेंट हो भी, लेकिन हम यहाँ पे मानते हैं कि हमारा ऊपर में क्या होगा, phreatic लाइन के एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये जो प्रेशर का जो डिफ्रेंशिएशन होता है phreatic लाइन से ऊपर एंड नीचे, यहाँ पे मैंने बताया है। अब यहाँ पे देखिए कि in order to prevent the seepage of the fine materials from the embankment, various kind of drains which is commonly used in the earthen dam are given below. From the embankment से जब हमारा क्या होगा, यहाँ पे seepage हो रहा है, तो हमको किस तरह से यहाँ पे प्रिवेंट करना है, इसके लिए हम यहाँ पे फॉलोइंग थिंग्स यूज़ कर रहे हैं जिसके बारे में हम देखेंगे। फर्स्ट यहाँ पे हम रॉक टो के बारे में देखेंगे कि रॉक टो हमारा क्या होता है, रॉक टो हम कहाँ प्रोवाइड करते हैं। तो देखिए डायग्राम से पहले समझ लीजिए ये आपको क्या शो हो रहा है यहाँ पे, dam यहाँ पे शो हो रहा है और इसमें रॉक टो क्या है, ये जो है हमारा क्या है अपस्ट्रीम है यहाँ पे, एंड ये जो है हमारा क्या है डाउन स्ट्रीम है। रॉक टो हमारा क्या होता है, ये ये जो आपको यहाँ पे ये जो पोर्शन शो हो रहा है ये जो है हमारा रॉक टो। टो क्यों बोल रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि ये जो पोर्शन होता है हमारा क्या होता है, हील होता है, हील ऑफ dam होता है, और ये जो होता है हमारा टो ऑफ dam होता है। तो यहाँ पे क्या है, ये जो है टोल है, तो और यहाँ पे ये ये जो आपको शो हो रहा है यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के हमने यहाँ पे सॉइल के पार्टिकल्स को प्रोवाइड किया है, तो ये जो है हमारा रॉक टो है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि लेयर्स में हमने fine sand, coarse sand, gravel, ठीक है, ये सारी चीज़ों को यहाँ पे प्रोवाइड किया है जो कि एज अ फिल्टर काम करेगा। जो भी यहाँ से seepage होगा उसको यहाँ से ये क्या करेगा, या ये अपने साथ क्या करेगा, कुछ सॉइल लेके आएगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे seepage हो रहा है तो किससे किससे पास हो रहा है, ये सॉइल से ही पास हो रहा है, तो कुछ सॉइल लेके आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या इसको मिल जाएगा, fine sand, coarse sand, gravel, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगे। तो ये अपने साथ जो सॉइल है इसको फ्लो होने नहीं देगा, ठीक है। जो भी सॉइल होंगे यहीं पे रुक जाएंगे, बस सिर्फ और सिर्फ वाटर यहाँ से फ्लो हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो रॉक टो होता है यहाँ पे स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है इस earthen dam को। और यहाँ पे देखिए कि जब बिना जब हमने रॉक टो नहीं प्रोवाइड किया था तो जो हमारा phreatic line था वो किस तरह से जा रहा था, इस तरह से जा रहा था। लेकिन अभी आप देखिए कि जब हमने रॉक टो प्रोवाइड किया तो हमारा phreatic line कहाँ जा रहा है, इस तरह से जा रहा है, ठीक है, यहाँ से जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए, मैं पहले आपको फिर से दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए, जब हमने कोई भी ड्रेन प्रोवाइड नहीं किया था तो जो phreatic line था वो कहाँ जा रहा था, सीधे डाउन स्ट्रीम से टच कर रहा था। ये जो था हमारा डाउन स्ट्रीम ऑफ था एम्बैंकमेंट था, तो सीधे यहाँ से ये टच कर रहा था। तो सीधे ये क्या करता, जो भी मटेरियल्स हैं dam की इसको लेके अपने साथ बह जाता, ठीक है। यहाँ से ये देखिए पूरा इस तरह से बह जाता, तो हमारा जो dam था होता क्या होता, अनस्टेबलाइज हो जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, जब हमने ड्रेन को प्रोवाइड कर दिया है तो यहाँ से ये डाउन स्ट्रीम में सीधे पास नहीं हो रहा है, ये ड्रेन से होके ये क्या जा रहा है, हमारा phreatic line जा रहा है, ठीक है। phreatic line आप आप जानते होंगे कि क्या होता है, यहाँ से परपेंडिकुलर रहता है। ये जो हम हमेशा बनाते हैं इसको परपेंडिकुलर बनाते हैं, 90 डिग्री में हमेशा बनता है, ठीक है। तो ये जो होता है रॉक टो होता है। अब देखिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। In this arrangement stone size which is varying from 15 to 20 centimetre is arranged in the downstream toe at the end of the dam. हमने यहाँ पे देख लिया कि ऐसे साइजेस, ऐसे सॉइल के साइजेस जिनका की साइज जो रहेगा, ऐसे स्टोन्स जिनका साइज 15 टू 20 सेंटीमीटर है, ऐसे सॉइल को हम यहाँ पे यूज़ करते हैं रॉक टो को डिज़ाइन करने के लिए, which consist of fine sand, coarse sand and gravel are shown in the figure. Fine sand, coarse sand and gravel यहाँ पे हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा फाइन सैंड जो रहेगा सबसे बाहर वाले लेयर में हम प्रोवाइड कर रहे हैं, फिर उससे बड़े साइज़ का कोर्स सैंड हम प्रोवाइड कर रहे हैं, और उससे भी बड़ा साइज़ का मतलब कि ग्रेवल हम अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं, और उससे भी बड़ा साइज़ के यहाँ पे स्टोन हम अंदर प्रोवाइड करेंगे। तो जैसे जैसे हम अंदर जा रहे हैं वैसे वैसे हमारा जो साइज़ ऑफ स्टोन रहता है वो यहाँ पे बढ़ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा रॉक टो। अब देखिए यहाँ पे सेकंड जो होता है हमारा, जैसे कि हम यहाँ पे seepage को कंट्रोल करते हैं, वो क्या है, हॉरिजॉन्टल फिल्टर। हॉरिजॉन्टल फिल्टर क्या होता है कि यहाँ पे डायग्राम में पहले देख लीजिए कि यहाँ पे भी क्या हो रहा है कि जो phreatic line था हमारा इस तरह से जा रहा था बिना ड्रेन के, लेकिन अब यहाँ पे जो phreatic line है वो इस तरह से जा रहा है। ये जो है हमारा क्या है, ये जो है आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये जो है हमारा हॉरिजॉन्टल फिल्टर है, जिसको हम हॉरिजॉन्टल ब्लैंकेट ड्रेन भी बोल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल फिल्टर को प्रोवाइड किया है। इसमें भी हमारे क्या होते हैं कि ऊपर में ऊपर में आप देख सकते हैं कि फाइन पार्टिकल को रखते हैं हम, अंदर नीचे में हम क्या करते हैं यहाँ पे कोर्स पार्टिकल को रखते हैं। उसमें भी हम क्या कर रहे हैं कि ऊपर में हम क्या कर रहे हैं फाइन पार्टिकल को रख रहे हैं और यहाँ पे अंदर में हम कोर्स को यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। सिमिलरली हम यहाँ पे भी इसी तरह से करते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा पर्पस रहता है ये भी हमारा क्या करता है कि जो स्टेबिलिटी ऑफ dam है इसको प्रोवाइड करता है। इस तरह से इस पोजीशन पे हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल ड्रेन को प्रोवाइड करते हैं या फिर हॉरिजॉन्टल ब्लैंकेट को प्रोवाइड करते हैं, कहाँ पे, डाउन स्ट्रीम साइड पे नियर टू, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पे ध्यान में रखिए, इसका जो पोजीशन है, इसका जो डायग्राम है इसको आप दिमाग में बैठा लीजिए। इसके बाद हमारा आता है थर्ड टाइप का जो होता है chimney drain. Chimney drain हमारा कहाँ प्रोवाइड होता है कि ये ये जो आप देख रहे हैं ना, इसमें सिर्फ हॉरिजॉन्टल नहीं होता है, इसमें हॉरिजॉन्टल भी होता है वर्टिकल भी होता है। ये आप देख सकते हैं ये वर्टिकल है और ये हॉरिजॉन्टल है। तो दोनों टाइप के फिल्टर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों ही प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है यहाँ पे हमारा। A vertical filter is placed along with a horizontal filter which carries out the seeping water effectively as shown in the figure. This arrangement is termed as chimney drain. तो ये इम्प्रूव वर्जन है, एक तरह से आप बोल सकते हैं हॉरिजॉन्टल ड्रेन का जो chimney drain है इम्प्रूव वर्जन है। हॉरिजॉन्टल ड्रेन में सिर्फ हम क्या कर रहे थे, ये हॉरिजॉन्टल वाला पोर्शन प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन chimney drain में हम क्या कर रहे हैं, ये वर्टिकल वाला जो ड्रेन है ये भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो रहता है इस तरह से हमारा वर्टिकली भी ये क्या करता है, जो भी seepage हो रहा है इसको क्या कर रहा है यहाँ पे, आ, उसके साथ जो भी मटेरियल लेके आएगा उसको क्या करेगा यहाँ पे फ्लो होने से रजिस्ट करेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है हमारा chimney drain, इसको भी आप इसका पोजीशन देख लीजिए, इस तरह से होता है ये chimney drain, इस शेप का होता है। और ये जो है इसके अंदर क्या फिलअप है, फिल्टर मटेरियल्स फिलअप रहते हैं, ठीक है। ये जो है आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये कंक्रीट वगैरह का नहीं बना हुआ है, ये सब क्या है परमिएबल मटेरियल ही है, जो कि अपने से जो भी यहाँ पे अर्थन मटेरियल आएंगे या फिर सॉइल जो अपना सीपे सॉइल को जो seepage लेके आएगा उसको क्या करेगा कि बहने से रोकेगा, उसको प्रिवेंट करेगा, ठीक है। जो भी यहाँ पे सॉइल या फिर अर्थन मटेरियल है उसको यहाँ पे बहने नहीं देगा। तो ये जो होते हैं तीन टाइप के हमने पढ़ा फिल्टर। फर्स्ट जो होता है रॉक टो, सेकंड जो होता है हॉरिजॉन्टल ड्रेन एंड थर्ड जो होता है यहाँ पे chimney drain, ठीक है। ये क्या कर रहे थे यहाँ पे कि जो भी हमारा seepage जो हो रहा था विद इन the embankment, ठीक है, एम्बेकमेंट में जो भी seepage हो रहा था इसको प्रिवेंट कर रहा था। एम्बेकमेंट मतलब ये, ठीक है, इसके अंदर जो भी seepage हो रहा था इसको प्रो इसको प्रिवेंट कर रहे थे ये तीन चीज़। कौन कौन चीज़? Rock toe, horizontal drain and जो हमारा थर्ड जो है improve improve version of horizontal drain that is chimney drain. ठीक है, तो ये जो रहता है एम्बेकमेंट में जो भी seepage होते हैं उस, उसको प्रिवेंट करता है और इस तरह से dam को स्टेबलाइज करने में हेल्प करता है। एंड जो इसके बाद हम देखेंगे कि जब हमारा seepage कहाँ से हो रहा है, फाउंडेशन से हो रहा है या फिर बीनीथ द dam जो seepage होता है उसको हम कैसे कंट्रोल करेंगे। Seepage through the foundation can be control by the following methods. First हम क्या करते हैं, impervious cut off wall provide करते हैं। A vertical cut off wall which made of concrete और sheet pile extended up to the depth of impervious foundation. इसमें क्या करते हैं हम, यहाँ पे cut off wall provide करते हैं। यहाँ पे आपको शो भी हो रहा है, ये हमारा क्या है, cut off wall है जो कि कंक्रीट से बना होता है। ठीक है, तो इस तरह से जब यहाँ पे हमारा seepage होगा तो पहले कैसा जाता था seepage, ऐसा जाता था, लेकिन जब हमने यहाँ पे cut off wall provide कर दिया है तो seepage जो रहेगा इस तरह से जाके यहाँ से ऐसा करके जाएगा। ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे जो लेंथ ऑफ जो seepage पाथ, जो हमारा seepage जो लेंथ ट्रेवल कर रहा है वो इंक्रीज हो जाता है। तो लेंथ जब इंक्रीज हो जाता है तो हमारा एग्जिट ग्रेडियंट जो रहता है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो जिसके कारण यहाँ पे जो पाइपिंग का जो फेलियर का चांसेस रहता है वो कम हो जाता है। ये क्या होता है, देखिए यहाँ पे कि एग्जिट ग्रेडियंट क्या होता है या फिर hydraulic gradient I is equal to H by L होता है। ठीक है, तो जब हमारा एल हम यहाँ पे इंक्रीज करेंगे तो आई जो रहता है यहाँ पे डिक्रीज हो जाता है। तो आई हमारा यहाँ पे डिक्रीज हो जा रहा है एग्जिट पे, तो आई एग्जिट जब यहाँ पे हमारा कम हो जाएगा तो यहाँ पे फेलियर का जो चांसेस रहता है वो क्या होता है, यहाँ पे कम हो जाता है। कौन सा failure? Piping failure. Piping failure क्या होता है कि यहाँ पे जब हमारा seepage होता है तो फिर seepage के कारण हमारा क्या होता है कि जो हमारा जो सॉइल रहता है उसका इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो हो जाता है। इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो हो जाना मतलब कि सॉइल, मान लीजिए ये सॉइल है, ठीक है, इसका वेट कुछ नीचे एक्ट कर रहा है, सॉइल का वेट यहाँ पे नीचे एक्ट कर रहा है और यहाँ पे seepage हो रहा है, तो seepage प्रेशर भी रहेगा। तो seepage हो रहा है मतलब वाटर है तो वाटर कुछ प्रेशर भी लगाएगा जो भी सॉइल होंगे यहाँ पे, ठीक है, वाटर कुछ प्रेशर लगाएगा तो किस डायरेक्शन में लगाता है, वाटर ऊपर के डायरेक्शन में लाएगा और इस सॉइल का जो वेट है वो किधर एक्ट कर रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है। सिमिलरली वही बता रही थी मैं यहाँ पे अलग से, ये सॉइल का पार्टिकल है, इसका वेट डाउनवर्ड में एक्ट कर रहा है और seepage के कारण जो प्रेशर है वो ऊपर के डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है। तो जब ये वेट और जो इसका प्रेशर है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा तो हमारा जो वेट ऑफ सॉइल होगा ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, इसका तो कोई वेट ही नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि seepage के साथ ही यहाँ पे बह जाएगा, ठीक है, वो लिक्विड के टाइप से एक एक्ट करेगा। जो हमारा सॉइल का जो सॉलिड पार्टिकल है वो क्या होगा कि यहाँ पे जो seepage हो रहा था या फिर जो वाटर फ्लो हो रहा था उसी के साथ ये क्या होगा, बह जाएगा, क्योंकि इसका जो इफेक्टिव स्ट्रेस था वो जीरो हो चुका है, वेट को न्यूट्रलाइज कर चुका है हमारा seepage का जो फोर्स है ऊपर के डायरेक्शन में जब वो एक्ट कर रहा है तो। तो ये जो केस होता है हमारा क्या होता है, पाइपिंग होता है। जब यहाँ के जो सॉइल है जहाँ से seepage हो रहा है, यहाँ के जो सॉइल है वही क्या हो गया, बह गए हैं, तो यहाँ पे एक क्या हो जाएगा, यहाँ पे हॉलो पाइप टाइप का यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। जब यहाँ पे इस तरह से जब यहाँ पे जहाँ seepage हो रहा है पूरा सॉइल जो है क्या हो चुका है, उसका इफेक्टिव स्ट्रेस ज़ीरो हो चुका है। कैसे ज़ीरो हो चुका है मैंने बता दिया कि वेट जो है न्यूट्रलाइज हो चुका है, किसके कारण, जो अपलिफ्ट प्रेशर है seepage के कारण उस, तो क्या हो रहा है यहाँ पे कि इफेक्टिव स्ट्रेस ज़ीरो हो जाएगा सॉइल का, तो उसमें तो कुछ स्ट्रेंथ ही नहीं है, तो वो क्या करेगा, बह जाएगा, ठीक है। आ, किसके तरह से एक्ट करेगा फिर, एज अ लिक्विड की तरह से एक्ट करेगा और बह जाएगा। तो सॉइल बह जाएगा तो क्या हो जाएगा, इस तरह से एक हॉलो पाइप क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ से ये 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 इस तरह से एक हॉलो पाइप, पाइप टाइप से यहाँ पे हॉलो खाली जगह, ठीक है, पाइपिंग टाइप से क्रिएट हो जाएगा, खाली जगह क्रिएट हो जाएगा, जिससे कि यहाँ वाटर फ्लो हो रहा है। तो अब देखिए कि यहाँ पे एक पाइप क्रिएट हो गया है, हॉलो, हॉलो जगह क्रिएट हो गया है, हॉलो मतलब खाली जगह। तो फिर क्या हो रहा है यहाँ पे कि ये जो dam है ये क्या ऑब्वियसली फेल हो जाएगा, ठीक है। इसके नीचे का जो सॉइल है वही हट चुका है यहाँ से, तो ये जो dam है वो क्या हो जाएगा और ऐसे ही कोलैप्स कर जाएगा और ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि इस फेलियर को बचाना है, इसीलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे कि ये जो seepage जो हो रहा था इसको हम, इसका जो लेंथ है इसको हम इंक्रीज़ कर जाते हैं। seepage ये जो ट्रैवल कर रहा था पहले ऐसा कर रहा था, तो इसको हम ना करके यहाँ पे sheet pile cut off wall provide कर देंगे, तो हमारा लेंथ अब ऐसा ट्रैवल होगा। तो ऑब्वियसली ये लेंथ ज़्यादा है, ये लेंथ क्या है, कम है, तो ये जब लेंथ ज़्यादा है तो लेंथ ज़्यादा हो जाता है, तो आई हमारा क्या हो जाता है, कम हो जाता है, आई कम हो जाएगा तो हमारा फेलियर का चांसेस कम हो जाता है पाइपिंग के कारण, ठीक है। तो इतना आप ध्यान रखिए, बस मैंने थोड़ा डिटेल में बता दिया, बाकी आप इस तरह से सी, अ, sheet pile cut off wall इस टाइप से हमारा प्रेजेंट होता है, जो कि हमारा कंक्रीट कट ऑफ वॉल जिसको हम बोलते हैं। I don't know आप लोग को ये समझ में आया कि नहीं, लेकिन पाइपिंग का फेलियर यही होता है सॉइल मैकेनिक्स में, ठीक है। मैंने तो जितना हो सके बताने की कोशिश की है, ठीक है, लेकिन आप बस इसका पोजीशन ध्यान में रखिए कि इस तरह से हमारा क्या होता है, sheet pile cut off wall होता है। और ये सी length of flow of seepage path को यहाँ पे क्या करना है, हमको इंक्रीज कराना है, इसीलिए हम यहाँ पे sheet pile cut off wall provide कर रहे हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। आ, कौन सा फेलियर को, पाइपिंग फेलियर को हमको प्रिवेंट करना है। अब relief well, relief well भी हमको पाइपिंग फेलियर को ही प्रिवेंट करने के लिए करते हैं। To prevent the seepage in the earth dam when large scale seepage happens through a pervious foundation, relief wells are adopted. The relief wells are used for relieving uplift pressure in the pervious foundation and it is usually located at the downstream end of the dam. ये कहाँ पे लोकेटेड होता है, हमेशा याद रखिए डाउनस्ट्रीम में लोकेटेड होता है, ठीक है। इसका देखिए कहाँ पे लोकेटेड है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे, ठीक है। ये डाउनस्ट्रीम एंड है, ये जो आप देख सकते हैं, ये जो हमारा एंड है ये डाउनस्ट्रीम एंड है इस लेवी का या फिर earthen dam का।
तो ये relief well हमेशा कहाँ पे लोकेटेड होता है, डाउन स्ट्रीम में करता है। और जो अपलिफ्ट प्रेशर आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे seepage फ्लो होगा तो seepage जो रहेगा वो क्या करेगा, वाटर जो रहेगा वो क्या करेगा, ऊपर के डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, तो उसी को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे अपलिफ्ट प्रेशर बोलते हैं। तो उसको हम यहाँ पे हमको रजिस्ट करना है तो हम यहाँ पे relief well यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि जो हमारा वेट है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, जो हमारा dam का जो वेट है, लेकिन यहाँ पे क्या है, seepage प्रेशर ऊपर के डायरेक्शन में लग रहा है, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, अपलिफ्ट प्रेशर हो जाएगा, क्योंकि ये जो नेट वेट है इसको ये कम करने का काम करना है ना, तो इसको हमको क्या करना पड़ेगा, रिलीज करना पड़ेगा। इसलिए हमने यहाँ पे relief well किया है ताकि हमको यहाँ पे स्टेबिलिटी ऑफ dam जो है अचीव हो पाए, ठीक है। तो ये जो था हमारा पांच टाइप के जो भी हमारे dam के डिज़ाइन में बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं, इसके बारे में हमने पढ़ा। फर्स्ट जो था यहाँ पे हमारा रॉक टो था, सेकंड Horizontal Drain, थर्ड जो था chimney drain जो कि हम यहाँ पे एम्बेकमेंट में प्रोवाइड किए seepage को प्रिवेंट करने के लिए। एंड then उसके बाद हमने क्या किया कि जो फाउंडेशन से seepage होता है और उसके कारण हमारा पाइपिंग फेलियर हो सकता है और जो अपलिफ्ट प्रेशर होता है seepage के कारण, ये दो मेन फेलियर के रीज़न है, इनको प्रिवेंट करने के लिए हमने क्या किया यहाँ पे sheet pile cut off wall provide किया एंड relief well प्रोवाइड किया, जिसका जो पोजीशन है आपने यहाँ पे देख ही लिया, ठीक है। तो फाउंडेशन के लिए relief well एंड यहाँ पे sheet pile cut off wall and embankment के लिए हमारे तीन type, rock toe and rock toe, chimney drain and horizontal drain, ठीक है। तो ये, ये पांच चीज़ों को आप ध्यान में रखिए। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको समझ में आया जो मैं समझा रही थी इस वीडियो में, तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.